कि अगेंस तो आपने पिछले छे साल में क्या किया कि आपको वोट दिया जाए और हमें ना दिया जाए मैं एक और बात भी आपको पूछना चाहता हूं इसे कहना चाहता हूं मैंने किशन रेडी साब यहां से सेंट्रल मिनिस्टर है बीजेपी के एंडिये में हैं तो मैंने उनको एक क्वेश्चन पोस्किया मैं पिछले छे साल में 67,000 करोड कर्च करके मैंने कुछ काम किया आपक आइसा चीज बताइए जो आपक ने किया पिछले छेस एक चीज में ज्यादा भी नहीं पुछ हूँगा है हैधरबाद के लिए शहर हैधरबाद के लिए एक ऐसा चीज बताओ एक वसी मैं साओ दिखाऊंगा आप एक दिखाऊ तो मालू में किशन अना क्या बोलते मिने को किशन अना से इस एवरीटिंग यूवड़न मेरा उसमें शेर है तो मैं भी बोला भाइव एक बार देख लेंगे इसाब किताब कर लेंगे देखो में मेरी मैथ में नोड़ फैनाशिल विज तो मैं बोला हमारे फैनान सेकेटरी के साथ मैं बैठ गया मैं पुछा भाइक क् तेलंगाना की जंता पीपल फैलंगाना इन्ह फॉड फॉड पे गर्था इंकम टाउक सपर्थैं एक्साइज यूटी पे करते हैं शीश्ट पे करते हैं पिछले छे साल में और फॉड और सब्सक्राइब फैरल रीपड पॉड यवड़क ब्सक्राइब फॉड इस दिया कि उन्होंने वापिस हमें एक लाक चालीस हजार करोड दिया मतलब गया है यहां से एक रूप्या आया वापस आठाना अब अमिच शाह आते हैं है रबात कल आ रहें फिर कल पर सुआ रहें मैंने सुना प्रदान मंत्री भी आ रहें अभी पता चला मुझे पर सुआ रह है गली एलेक्शन के लिए दिल्ली से लीडर आ रहें शाद डॉनल्ड ट्रम भी आएंगा देखो तो है अमिच्छा साब आते हैं यहां पर आके बोलेंगे आके बोलते हैं इससे पहले बोल चुके हैं कि हमने तिलंगाना को एक लाक करोड दिया है अमिच्छा साहिब मैं प एक्सेस में दिया आपने हमें वापिस एक लाक चालीस हजार करोड दिया तो लेंदेन की बात आती है कोन किसको क्या दिया कोन किसको बाकी है आप बोलो आज कहां गया हमारा बाकी जो आठाना बाकी जो एक लाक तीसाजार करोड कहां जा रहा है आपके वारनासी में आपके में आपके गुजरात में आज यो सडक बन रहा है बिजली बन रहा हुँस में हमारा इससा है आतो यहां पर हुज नहीं है मैं यह भाग बोलता हूं तो बुरा लगता है फो क्या बहुते मालूं अरे यह तो separatist agenda है काई का separatist agenda मैं क्या बोल रहा हूं मैं जानता हूं मैं भी हिंदुस्तानी हूं हमें proud Indian I am not saying इफ आई पे वन रूपी शुट गेट बैक वन रूपी मैं इतना बेवकूफ नहीं हूँ मैं बस यही बोल रहा हूं कि आप यह शोटी सी बात का बतंगड बनाके मैंने आपको दिया यह पोज मत मारो मैं क्या बोल रहा हूं मैं जानता हूं इस कंट्री का राइलोेत कष्मिर चलाना और बौडर सेकृरिटी है मैं सब जानता हूं थोाल ues चलाना है बौरडर से कुरिटी धिया जानता हूं शरी हिट कश्मीर चलाना है क्रिस का support करना ही है कि जिम्मेदारी है Central Government का मैं पूरी तरह से वाकिब हूँ बट टुकमेंट पोज लाइक यूव गिवन मी सम्थिंग आउट अपने कर दिया ऐसा कोई हमारे लिए बहुत बड़ा मिहरबानी आपने कर दिया यह पोज नको मारो एदराबाद में चलता मैं इसलिए बोला उनको कि नादान अमदाबाद नहीं है होश्यार है यहां पे हम लोग पूरी तरह से तायनात है हम हमेर हमारे पास जानकारी है कि किसने किसको दिया क्या होगा मैं आप सभी लोगों से एक बात कहना चाहता हूं मैं कह रहा हूं आप भूचो वोट डेवलोप्मेंट एजन्ट आप कि यहां के का है है अधराबाद मार्केट में इलेक्शन में एक नया आदमी आ गया बीजेपी से कुछी भी बोले जा रहे हैं ओओ ही ही टॉक्स अबॉट इस बिंग कॉंटेस्ट बिट्वीन बिनलाडन बाबर एंड देश देश बक्त बिनलाडन कौन है बाबर कोन है यह कहां से आगए ह्शण में उन्से हमारा क्या वास्ता है कुछ भी वोटर है क्या यहां के आधराबाद की वोटर है वो बिनलाडन बाबर मुरब अब僑 करो इस्वे सडक कहां बनाओग ड्रेनेज कहां बनाओग पार्क कैसे बनाओग के लोकल बॉर्डी एलेक्ष्ट भी और फिर बात करते हैं अलग अलग अजीव हो गरीब करते हैं बोलते रोहिंग्या है कल समृति इरानी मैडम रोहिंग्या है तो मैं बुलाउं को पर है रुह उन्य पिछले 6 साल से का इडली में आपके रक्षा मंतरी क्या कर रहे हुम मंतरी क क्या कर रहे वोटर आइडी देने वाले मंत्री क्या कर रहे हापी का गौर्वर्नमेंट है इस लाप उन्ट यूर फिस और सेंग तोड़ देर इस इंफिल्ट्रेशन इस कंट्री स्लाप उन यू शेम उन यू कि आप जो लोग इफाज़त करने की बात करते हैं इस मुल्क की अगर आप ठीक से काम करते तो आते कैसे लोग अगर है भी तो तो यह जो बात किया जाता है लोगों को भावुक बनाने का लोगों को उकसाने का लोगों को प्रोवोक करने का रिलिजियस लाइन्स पे ए जो है मैं बोल रहा हूं कि लेट आई टी लाइफ साइंसेस एरो स्पेस लोजिस्टिक्स ट्रैंस्पर्टेशन टेक्स्टाइल्स फार्मा एक आदमिया इसे दिखाओ हमारे अपोनेंट से जो आके डिबेट कर सके हमारे साथ कि क्या बेसिस पे कौन सी सेक्टर पे डिपेट करेंगे बात करते है पालिशी पे चर्चा करो जॉब्स टाकरो एक ओनमी पे चर्चा करो नहीं करेंगे बुलेंगे आक्ट उफ गॉड एक आप याद करो करो न शुरू होने से पहले उससे पहले जो आठ ग्रॉटत थे एइट कॉनक्रीट इवट प्रॉटस बसलोग थैग्याइग to a lockdown landed in a lockdown and that today has landed this country in a recession and why did the slowdown happen why is our GDP growth rate today less than that of Bangladesh and less than that of Sri Lanka why because of the disastrous economic policies pursued by Honorable Prime Minister and his team right-wing politics and left-wing economics a combination about deadly is its own agenda is a reason is the US days baag raha taaraki kykera usko beach main taang aaki gira diya art quarter slowdown jaque a lockdown every session of Modi soft credit is our saldo karo nao employment create kare nao jobs create kareem a but the boys abhi toq to 12 Karo job mila cheetah 12 Karo पर छोड़ो है सो गए हैसे जो हैसे जॉब चले गए इस बात पर डिबेट कर आओ एकॉनमी फिर डिबेट करें आ जो कोई नहीं आता मालूम उनको एकी चीज़ हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम मुसलमान को इस देश का दुश्मन दिखाओ वोट ले लो कि खतम गाये बोजाओ मैं क्या बोल रहा हूं सोचो आप आज मोडी साब से कोई पूछता है गौवर्मेंट से कोई पूछता है कलकिशनना से पूछे किस यार साब कह रहे हैं कि आप पब्लिक सेक्टर सारे बेज र हो तो क्यों को बोलते हैं एर इंडिया तो लास में है इसले बेच रहे हैं फिर कोई पूछता है उनसे लाइक प्राफिट में उसको क्ईक को बेच रहे cm के हित में हैं मोडी साब ने बहुत सारे प्रोग्राम लाया कि स्किल इंडिया डिजिटल इंडिया फिट इंडिया सिट इंडिया स्टेंड इंडिया बहुत सारे नया प्रोग्रम लेके आया अभी बेचो इंडिया इसलिए मैं बोल रहा हूं सोचो इंडिया सोचो इंडिया क्या हो रहा सोचो भावक ना हो जल्द बाजी में ना रहो जल्द बाजी में ना रहो सोचो सोचो समझो सोच समझ के वोट करो भावक ना हो है दो मेनिट सोचो आराम से बाइट के सोचो मैं जो बोला अभी तक अगर मैं कुछ भी गलत बुला लेड दिम कम लेड डिबेट लेड़्यम अंगर पी श्ताइच बक्वास नहीं बाबर बिन लाडण को नहीं वें है कौन लिए हुआ हैदराबाद से क्या वाजता है व्हें इलिक्षिन से क्या वाजता है है सर्जिकल श्राइक का पर करते मालूम है तुम्हारे को है कि मैं क्या बोल रहा है सोच बीबात बात भी कर रहे सोच के करो कहां बात करे क्या बात करे कि इस सठीट डिविजिन is unacceptable this sort of rhetoric is unacceptable सोन समझ के बोलो बदनसीबी तो यह है हमारी जिनको बोलना चाहिए दिल्ली में वो तो एकदम खतम हो गए बोल नहीं पारे उनों इसलिए हमारे को छोटे-छोटे पार्टी हैं छोटे-छोटे राज के मोड़ी साब बार-बार बोलते रहते हैं वोकल फुर लोकल वोकल फुर लोकल मैं इसलिए आप तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं आज तिलंगाना में लोकल पार्टी को ने फिर हम हैं तो आप ड करो मतईलिर चाहिए कि डिली वॉइस डिसाइड कर और हम गली वॉइस हैंavoir हम यहीं के लंगाना के हैं एक रहेंगे गिरेंगे और मरेंगे कुछ भी यहीं पे रहेंगे यह यह लोग आएंगे दिल्ली से टूरिस्ट वापिस जाएंगे फिर रहेंगे तो हम आप सोचिए बाड़ आई थी हैदरबाद में बारिश आई थी हमने साड़े छे लाक लोगों का हेल्प किया दस दार रुप्या दिया जिक्सटी फॉर क्रोर्स टुबी प्रिसाइस हेल्प किया हमने फिर यह जो लोग आ रहे हैं अभी डिली से कहां थे यह लोग हम थे नीडीप वाटर में थे हम हमारे शेयर में चाव तरफ हम गये मदद कर रह किया दूसरे दिन सीम साब ने लिटर लिखा पीम को कि बाड़ा गई हमारी हमारे यह लोगों को नुक्सान हुआ तो मदद कीजिए 1350 क्रोर इंटरम रिलीव दीजिए एक पैसा भी नहीं मिला आज तक एक पैसा भी लिखके भी खत लिखके भी आट नौ में नौ हफते हो एक नाइन वीक्स अव्लैप्स है मोर इंपोर्टेंटली करनाटका में बाड़ आता है चार दिन चार फोर्थ दे यह दिरपा राइस लेटर 669 क्रोर गिवन टू बंगलूर गुजरात में बाड़ आता है पता नहीं आया भी नहीं नहीं पता मोधी साब जाते हैं 500 क्रोर द हम इंडिया में एक एहम हिस्सा है एक ग्रोइंग स्टेट है मदद करो हमारी भी नहीं करते हैं तो मेरी रिक्वेस्ट आपसे हैं जो लोग बाकी टाइम पर नहीं आते हैं जो लोग आज आके एलेक्शन के टाइम पर दिखके एक राउन मारके जाना चाहते हैं क्या इन पर एकीन करेंगे आप इन पर भरोसा करेंगे जो लोग हमें तोड़ना चाहते हैं जो लोग हमें डिवाइड करना चाहते हैं इन पर एकीन करेंगे कि आज एक decisive leader है एक तरफ decisive policies है decisive leader है दूसरे तरफ divisive politics है क्या चाहिए बिजनेस चलना चाहिए दंदा चलना चाहिए रोल फुपी इस वाट कीप से कॉनमी रुनिग अन्लिस आपनेस नो नुव जॉब्स नथिंग विल एवर हपन तो माई रिक्वेस्ट वाल फ्यू माई रिक्वेस्ट वाल प्रॉपगेंडा अगर मैं जो बोला इसमें मैं भी अगर जो बोला इसमें इसमें भी गलती है तो जरूर पकड़ो मेरे को बोलो अरे का करे भाई तुम बलके बोलो क्या करे तुम बोलो मैं आपकॉंटबल आम ओफरिंग यू सम्थिंग तो लुक एट और पंच होल्स इफ नीड बी उनको भी बोलने दो कि हमन आप लोग बाहर नहीं निकलते वोट नहीं डालते है अब हमारा अगर रूरल एरिया है तिलंगाना में वहापे वोटिंग होती 85-90 परसेंट है थरबाद में कभी पैंतालिस नहीं क्रॉस होता है हमारे लोग बहुत माहिर है घर बैटके वाट्सअप में मेसेज डालो त्विटर पे गाली दो फेस्बुक में कोई मेसेज डालो वो तो करते बाहर आते नहीं वोट नहीं डालते अगर आपके दिल में हमारे लिए कुछ प्यार महबत या कुछ बहुत करने का इ्रादा है तो बाहर निकलो वोट करो घर बैटके केश बैख्र अच्छा है मेरे स्टेट आगे बडेंगी बस में चैनलब आपके त Pan और नास्यर को फिर से मैं थैंक्स करता हो and anything any questions any comments from any of you I'm happy to thank you once again sir I'm I'm not a politician I'm a businessman but I'll be honest with you we are the biggest beneficiaries